भाई इंसान IPL देखता है ऐसे मैचेस के लिए, ऐसे सुपरस्टार्स के लिए जो एक मैच में मतलब क्या चमचमाते सितारे बन जाते हैं। Mayank Yadav क्या गोलियां बरसाई हैं, क्या रॉकेट बरसाए हैं, कोई सूंघ नहीं पाया भाई। जुप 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 जुप, 155.8 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार। और लखनऊ मैच जीत गई है बाय the way, पर उसकी कोई बात नहीं करेगा क्योंकि बात आज होगी Mayank Yadav की। क्या बोलते हैं रेंच ऑफ क्रिकेट?
हम्म। अ, पता नहीं क्यों मन में एक गंदा सा ट्रॉल आया किसी के लिए, मतलब नो डिस्रेस्पेक्ट, लेकिन दीपक चहर दो बार बॉल डाले, दोनों को जोड़ दो तो इकट्ठे पहुंच जा रही थी, फास्ट बॉल थी।
आय हाय। <laughs>
अ, जो पार्ट बढ़िया मैच खेली है लखनऊ।
बिल्कुल।
लखनऊ ने दिखाया है कि नवाबों में है दम और ये नहीं है किसी से कम।
um,
अब आ गए लखनवी नवाब, क्योंकि पिछला दो सही सीजन IPL का अगर आप देखिए बहुत अच्छा खेली है। एक नई फ्रेंचाइजी होने के बावजूद भी लखनऊ बहुत अच्छा खेली है।
हम्म।
लखनऊ ने वो दमखम दिखाया है और जिस तरीके का टीम कॉम्पोजिशन है, एक अच्छा बैलेंस टीम कॉम्पोजिशन दिख भी रहा है। और Mayank Yadav के आने के बाद तो भैया अगर इस तरीके की वो बॉलिंग करने वाले हैं पूरे टूर्नामेंट में, तब तो ये बहुत बड़ी खतरे की घंटी है IPL में दूसरी टीम के लिए, लेकिन इंडिया के लिए एक बहुत ही इंडियन
हम्म, हम्म, हम्म। इंडियन क्रिकेट के लिए, इंडियन क्रिकेट के लिए भाई बहुत अच्छी बात है। और इसी के साथ हम आ जाते हैं आज के टॉप परफॉर्मर्स। और टॉप परफॉर्मर्स से पहले हम बात करेंगे top 3 reasons of Lucknow winning, क्योंकि जितने चर्चे लखनऊ की जीत के हैं उतने पंजाब की हार के नहीं।
और yes.
क्योंकि भाई देखिए आज सबसे पहला रीजन I would say कि बैटिंग बहुत अच्छी कर रहे थे लखनऊ वाले, लेकिन उनको ना, आ, आप देखोगे कि केएल राहुल भी थोड़े से, आ, आ, आज इम्पैक्ट प्लेयर के लिए वो सब्सटीट्यूट कर दिए गए। The team was being led by Nicholas Pooran. बहुत ही अच्छा निकोलस पूरन ने कैप्टनसी करी है। तो सबसे पहले तो जो उनका डिसीजन था to bat first, and I think that is where captaincy comes in, that is where decision making comes in. तो पहला रीजन, कैप्टनसी बहुत ही जबरदस्त करी निकोलस पूरन ने, खुद को प्रमोट किया आज बैटिंग ऑर्डर में आप देखें तो, और क्या जबरदस्त बैटिंग करी है, अ, निकोलस पूरन ने।
हम्म।
तो, अ, Nicholas Pooran as a captain क्या लगता है शुभ्रांशु, क्या केएल राहुल को रेस्ट दे देना चाहिए एज अ कैप्टन और निकोलस पूरन को लीडरशिप करनी चाहिए?
केएल राहुल इतने बुरे कैप्टन नहीं है।
हम्म।
अ, निकोलस पूरन अ, थोड़ा सा मतलब बीच बीच में पैची कैप्टनसी उन्होंने करी है। वो थोड़ा सा होता है ना कि मूडी बंदे लगते हैं मुझे।
हम्म, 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 हम्म।
जिस दिन मूड में है उस दिन तो तुम्हें उठा उठा के ऐसा फेंकेंगे बाहर की क्या ही बात करें।
<laughs> बिल्कुल।
अ, एक दो सीजन उनके ऐसे गए हैं कि आपको भी याद होगा कि बहुत ही बुरी परफॉर्मेंस रही है। But still as a senior player मैं उनको टी ट्वेंटी में एक बहुत ही सीनियर प्लेयर की तरह देखता हूँ निकोलस पूरन को, एक अच्छा नाम।
hmm. जी।
और why not, he is a good captain. अगर केएल राहुल इंजर्ड है या अनअवेलेबल है तो definitely there is no second thought, the next captain should be Nicholas Pooran, and it was a Nicholas Pooran in this match, and we we can clearly see the result, right?
या,
The way the second thought, the second reason, which I guess, uh, yes, I was about to say the same thing.
या, या।
The way Krunal Pandya finished along with slightly in, in middle order Nicholas Pooran, right?
ओ हो हो भाई साहब। हम्म, हम्म, हम्म।
200 के स्ट्राइक रेट से निकोलस पूरन ने भी खेला, और लेकिन जिस तरीके से कृणाल पांड्या ने कैरी किया है खुद को और टीम को कैरी किया है, I, I am like dude this.
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि देखिए उस समय पर ये जो लखनऊ की जो पिच है उस पर हमेशा बोला जाता है कि भाई ज्यादा से ज्यादा चलो 180 रन बन जाएंगे, 170 रन बन जाएंगे, थोड़ा सा बॉलर फेवरिंग, अ, पिच है यहाँ की। पर जो फिनिश कृणाल पांड्या ने किया था उस समय ये हो गया था कि भाई अभी इनकी रीच से बाहर हो गया है मैच।
हम्म।
अ, बहुत ही बहुत ही ताबड़तोड़ बैटिंग करी है। The Pandya that you were not expecting to perform has performed, ladies and gentleman, Krunal Pandya. Which, uh, by the way Punjab ने शुरुआत अच्छी करी, वो पहुंच सकते थे टोटल पे, अनफॉर्चुनेटली लिविंगस्टन वाज इंजर्ड।
हम्म।
लेकिन जो तीसरा सबसे बड़ा, uh, रीजन है आज की जीत का वो था सरप्राइज पैकेज Mayank Yadav. जिस तरह से उन्होंने रफ्तार से और एक्यूरेसी से और मतलब बिल्कुल परेशान कर दिया बैटर्स को आज अपनी पेस से, अपनी एक्यूरेसी से, क्योंकि, अ, ओपनिंग बहुत अच्छी मिली पंजाब को। Bairstow finally, finally Jonny Bairstow के बल्ले से हमें रन, अ, देखने को मिले। Shikhar Dhawan classy as always, 70 run की शानदार पारी। अम, साथ मिलता किसी और का थोड़ा बेटर, अ, रहता, लेकिन आप पोस्ट मैच इंटरव्यू में भी धवन ने ये बोला था कि मैं पेसर की पेस यूज करने की कोशिश कर रहा था, जबकि सारे बैटर्स आप देखोगे बाकी सब उसको अटैक करने की कोशिश कर रहे थे। जितेश शर्मा हो गए, प्रभ सिमरन हो गए, इवन बेयरस्टो ने अटैक करने की कोशिश करी और विकेट थमा बैठे। अ, तो भाई बूढ़ा शेर जब अच्छा करता है, जब गब्बर अच्छा करता है, शुभ्रांशु जी कैसा लगता है?
या बिल्कुल, गब्बर बहुत ही क्लिनिकल, अ, शॉट्स खेलते हैं, एकदम एक बहुत ही क्लियर माइंडसेट के साथ शॉट खेलते हैं। तो Gabbar is back in this season.
Yeah.
वो कहीं ना कहीं ये भी दिखा रहे हैं कि वो इतने भी आउटडेटेड नहीं है कि आप टी ट्वेंटी क्रिकेट से उनको बाहर रखें। बट, uh, व्हाटएवर, गब्बर ने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी है और ऐसे ही देते रहेंगे। आई थिंक उनका वो सीजन है उनका।
हम्म।
और गब्बर IPL में has been a consistent performer. आप IPL के कितने सीजन देखेंगे, या तो वो टॉप परफॉर्मर रहे हैं इन वाइल मेकिंग रन्स, या फिर वो टॉप 3 में या टॉप 5 में तो रहे ही रहे हैं।
Yeah, yeah. हम्म।
बहुत से सीजन है, राइट?
बिल्कुल, बिल्कुल।
और अलग-अलग फ्रेंचाइजी के लिए उन्होंने जो काम किया है वो बहुत ही ज्यादा एविडेंट है।
हम्म। हम्म।
तो गब्बर कंटिन्यू करेंगे। टॉप 3 रीजंस हमने बहुत ही क्लियरली बताया। निकोलस पूरन की सब्स्टिट्यूटेड कैप्टेंसी जो उन्होंने सब्स्टिट्यूट होने के बाद भी करी, कृणाल पांड्या ने जिस तरीके से फिनिश किया, Mayank Yadav ने जैसे सामने वाली टीम को फिनिश किया, ये सबको देख के हमें लग रहा है कि लखनवी नवाब अब एक्चुअली नवाबी पारी की
<laughs> बिल्कुल। और भाई by the way winning at home is back. Lucknow ने वो केवल एक आरसीबी दोस्तों एक एक्सेप्शन है जो बीच में एक हिकअप आया, अब उसके बारे में क्या ही बोले। वैसे उसके बारे में काफी कुछ बोला, अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा है तो इसी चैनल पे जाकर के वीडियो देखो। उससे जस्ट पहला वीडियो जो हमने अपलोड किया था, बहुत बहुत गुस्सा एकदम ऐसे ऑर्गेनिकली निकला है हम दोनों का आरसीबी के लिए, तो जरूर जाइए, हम दोनों फैंस हैं आरसीबी के, लेट्स बी वेरी क्लियर, तो जा करके आप जरूर अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा।
बिल्कुल।
टॉप परफॉर्मर पे आते हैं भाई, top performer obviously Shikhar Dhawan की हमने बात कर ली है।
हम्म।
अ, Punjab Kings की तरफ से शानदार बैटिंग, अ, पर लेकिन आज भाई टॉप परफॉर्मर फ्रॉम लखनऊ मैं बोलना चाहूंगा Krunal Pandya. Like we are talking, de Kock ने आपको अच्छी शुरुआत दी, निकोलस पूरन ने अच्छा फ्लोटर रोल निभाया, पर वो जो फिनिश है जिसकी वजह से लखनऊ को वो टारगेट मिला था, कृणाल पांड्या।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, definitely we need to mention Quinton de Kock's name. You can not keep him away from the game, right, away from being mentioned.
या या hmm hmm
Uh, but अगर ये 170 175 रन होते, 15 रन शॉर्ट होते, 30 रन होते for that matter, let's say, लखनऊ ये मैच हार जाती।
हम्म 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 या हम्म हम्म हम्म
तो वो जो एडिशनल पेस किया है ना, पेस अप किया है आखिर में जाके, out of nowhere, I think that kind of ended up in, you know in a winning situation.
बिल्कुल।
Obviously bowling आपकी बहुत अच्छी रही तो आपको वो कुशन मिला, राइट? आपने किया, एक नया गेंदबाज को गेंदबाजी कराई, तो वो कुशन मिलने की वजह से ही आपको यू नो आप आसानी से वो मैच जीते।
हम्म हम्म
लेकिन क्योंकि दिमाग में अगर 180 का टारगेट हो और 195, 100, लगभग 200 का टारगेट हो, दो अलग साइकोलॉजी चलती है सामने।
या या या
तो top performer definitely Krunal Pandya जाएंगे। लेकिन सिंस इस पूरे अरेंजमेंट में जो एक नया हीरा हमें दिखा है, अब वो हीरा कितना चमकेगा, उस हीरे को कितना, कितने जौहरी देखेंगे, किस तरीके से तराशा जाएगा और किस तरीके से सामने वाली टीम को जुपजुपा के यू नो सामने वाली टीम को खलास करेगा, उस हीरे का नाम हम जरूर उस पर बात करना चाहेंगे, वो है mayank yadav.
हाँ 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 हाँ। और उन्हें मिलता है दोस्तों हमारी तरफ से होका टाइट है, फ्यूचर ब्राइट है अवार्ड।
भौकाल है, फ्यूचर ब्राइट है। ऐसा भौकाल गेंदबाजी करी है ना, और एक तो यूपी में है, अब यूपी में हो और भौकाल हो
आय हाय, और भौकाल ना मचा ऐसा कैसे हो सकता है भैया?
भैया, 150 की रफ्तार में जो भौकाल मचाया है आज ना मयंक, आए है, है मजा आ गया।
<laughs> ओए होए होए,
21-22 साल की एकदम एकदम एज है और क्या भौकाली गेंदबाजी करी है। तो ये हमारी रिचुअल है कि भौकाल टाइट है फ्यूचर ब्राइट है, जो अवार्ड हम देते हैं उस अवार्ड को के बिल्कुल बिल्कुल उस अवार्ड को जीतने की जो हकदारी रखते हैं वो है mayank yadav.
हकदार बिल्कुल।
हम आशा करते हैं कि इंडिया को एक, एक ऐसा बॉलर मिले, एक ऐसा बॉलर जो यू नो इंटरनेशनल क्रिकेट में 150 की रफ्तार से बॉलिंग करे। इंडिया को पिछले 20 सालों में तो मुझे, मुझे नहीं याद है कि कोई ऐसा बॉलर है जिसने कंसिस्टेंटली 150, 150, 148 की बॉलिंग करी है।
हम्म हम्म
इंटरनेशनल क्रिकेट में मैं ऐस-, ऐसे बॉलर की तुलना लॉकी फर्ग्यूसन और आनरिक नॉर्किया से करूंगा। ये दोनों अपने रिस्पेक्टिव टीम्स के साथ जब खेलते हैं तो बहुत ही ज्यादा अच्छा खेलते हैं। तो इस तरीके का हिट द डेक एक पेसर बॉलर हमें चाहिए, वो अगर हो सकते हैं mayank yadav, तो उससे अच्छा कुछ भी नहीं होगा।
बिल्कुल बहुत ही बहुत ही बड़ी बात है ये, क्योंकि आज ब्रेटली भी भाई बड़े खुशी खुशी में आज उन्होंने भी ट्वीट कर दिया, India has found their express fast bowler in Mayank Yadav. तो भाई mayank yadav को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं आज के मैच के लिए। और, अ, दोस्तों पॉइंट्स टेबल जरा इंटरेस्टिंग सी हो गई है, क्योंकि, अ, लखनऊ ने भी, अ, टेबल पे पॉइंट्स डाल दिए हैं। अब जो कल के, अ, कल का जो डबल हेडर है दोस्तों, कल Rishabh Pant versus M S Dhoni होगा और पैट कमिंस भिड़ेंगे शुभमन गिल से। तो ये जो दो डबल हेडर हो रहे हैं, और कल भाई, कल by the way guys Pat Cummins is back in Ahmedabad, तो जरा मतलब थोड़ा संभल के, मतलब अहमदाबाद की सड़कों पे थोड़ा ज्यादा निकलना मत, थोड़ा ज्यादा जुलूस उलूस निकल सकता है, जरा ध्यान रहे।
या हम्म। हम्म। हम्म।
He likes to silence the Ahmedabad crowd. तो लेट्स होप, अ, कल के मैच में हम मिलते हैं दोस्तों, बहुत ही धमाकेदार, लच्चरदार और मसालेदार मैच आपको देखने को मिले कल, और हम आपको यहीं मिलेंगे दोस्तों। डबल हेडर की हम बात करेंगे, दोनों मैचेस पर रिएक्शन देंगे और आपके कमेंट्स को पढ़ेंगे। तो भाई प्लीज सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी बजाओ, लाइक करो वीडियो को। लाइक करने में क्या चला जाता है, क्या चला जाता है,
यार बिल्कुल, कैसे लाइक करो यार, कर दो यार, कर दो।
लाइक करो यार, दोनों को Instagram पे फॉलो करो यार, ranch of cricket, cricket inspires, और हम आपके लिए मनोरंजन लाते हैं।
बहुत बवाल बातें रखे हैं यार, हम लोग भरे बैठे हैं बवाल,
भाई बिल्कुल बवाल सुबह, ओए होए, छे-, नहीं, मतलब के, के, केवल बवाल छेड़ेंगे और कुछ नहीं छेड़ेंगे पक्का।
छेड़ देंगे यार तुम बस, बस तुम ऐसा करो, बवाल बातें छेड़ देंगे यार, तुम ऐसे ऐसे कैसे यार, कैसे श्रीवास्तव जी कैसी बातें कर रहे हैं आप।
नहीं। <laughs> अरे अरे तिवारी जी, तिवारी जी आराम से, आराम से। चलिए दोस्तों, thank you so much, subscribe कर लीजिए। सी यू.